हेलो ऑल, इस लेक्चर में हम एक रेक्टिफिकेशन एंट्री करते हैं। और ये रेक्टिफिकेशन एंट्री क्या है? एक credit sale of goods of 1200, यानी कि आपने क्रेडिट सेल किया है 1200 का सामान, ठीक है, और Ramesh को सेल किया है, has been wrongly pass through the purchase book. देखो आपने Ramesh को सेल किया है, आपने एंट्री कैसे कर ली है, जैसे Ramesh से खरीदा है, ठीक है। तो इसमें एक सही एंट्री है और एक गलत एंट्री है। तो पहले हमको पता होना चाहिए सही एंट्री क्या बनेगी, और फिर पता होना चाहिए गलत एंट्री क्या बन गई। उस फिर हम देखेंगे कि हम कैसे इस इनकी जो Errors को रेक्टिफाई करते हैं। तो सही एंट्री क्या होगी? आपने Ramesh को उधार सामान बेचा है, ठीक है। तो Ramesh को जब उधार सामान बेचा है तो आप एंट्री क्या करोगे, क्या करनी चाहिए आपको? आपको एंट्री करनी चाहिए Ramesh account debit to sales account. ये आपको एंट्री करनी चाहिए थी। तो सही वाली ये एंट्री हो गई। और गलती से उसको परचेज बुक से पास कर दिया है, यानी कि आपने उसको परचेज की तरह रिकॉर्ड कर लिया है। तो आपने क्या एंट्री कर दी है? आपने एंट्री कर दी है purchase account debit to Ramesh. तो आपने गलत एंट्री जो कर दी है उसको परचेज मान के कर दी है, ठीक है। तो अब देखो आपको सही एंट्री भी पता चल गई, आपको गलत एंट्री पता चल गई। अब इसको आप कंपेयर करोगे, कंपेयर करके आप बताओगे कि इसकी रेक्टिफिकेशन एंट्री क्या बननी चाहिए। अब इसमें देखो पहला अकाउंट क्या है। <clears throat> पहला अकाउंट है Ramesh. Ramesh डेबिट होना चाहिए था, Ramesh डेबिट होना चाहिए था बारह सौ रुपए से, ठीक है ना। लेकिन क्या हो गया, Ramesh क्रेडिट हो गया है बारह सौ रुपये से। तो ऑफ कोर्स मैंने लास्ट लेक्चर में भी आपको बताया था किसी को डेबिट करना था बारह सौ रुपये से, ठीक है, और उसको आपने क्रेडिट कर दिया है बारह सौ रुपये से। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको डबल अमाउंट से इसको डेबिट करना पड़ेगा, यानी कि चौबीस सौ रुपये से इसको डेबिट करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ Ramesh को डेबिट करेंगे, Ramesh के अकाउंट को डेबिट करेंगे कितने से, ट्वेंटी फोर हंड्रेड। ये चीज आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक है ना। कॉमन सेंस वाली बात है, आपको किसी से सौ रुपये लेने हैं और गलती से आपने उसको कितने दे दिए, सौ रुपये दे दिए, तो अब आप कितने पैसे लोगे? आप दो सौ रुपये लोगे। यानी कि जो उल्टा हो जाता है, डेबिट की जगह क्रेडिट हो जाता है, तो डबल अमाउंट से एंट्री हम करते हैं। तो अब ये देखो Ramesh के अकाउंट की एरर सॉल्व हो गई है, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरा अकाउंट क्या है, सेल्स क्रेडिट होना चाहिए था, गलत एंट्री में क्रेडिट नहीं हुआ है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, टू सेल्स अकाउंट कर देंगे। कितने से क्रेडिट होना चाहिए था सेल्स, बारह सौ से, ठीक है। तो अब ये सेल्स अकाउंट की भी एरर सॉल्व हो गई है। उसके बाद आखिर में क्या बचता है, परचेज अकाउंट। परचेज अकाउंट आपने गलत कर दिया है डेबिट, जो कि नहीं होना चाहिए था। तो जो चीज़ आपने डेबिट कर दी है और नहीं होनी चाहिए थी तो उसको क्या करोगे आप, क्रेडिट करोगे। टू परचेज अकाउंट ट्वेल्व हंड्रेड। तो परचेज अकाउंट की भी एरर खत्म हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से हमने ये, ये रेक्टिफिकेशन एंट्री बना ली है। और इसकी नरेशन क्या होगी, इसकी नरेशन होगी being sales to Ramesh recorded, recorded लिखो या ट्रीटेड लिखो, रिकॉर्डेड एज परचेजेस now rectified, ठीक है। तो ये आपकी इसकी नरेशन हो जाएगी। नरेशन में क्या करना है आपको, बीइंग लगा के वो जो क्वेश्चन है वो लिखना है और आखिर में लिखना है नाउ रेक्टिफाइड। अब इसमें आप एक चीज नोटिस करो, अब इसमें आप एक चीज नोटिस करो, ये देखो आपने चौबीस सौ से यहाँ पे डेबिट किया Ramesh को और सेल्स को क्रेडिट किया बारह सौ से और परचेज को क्रेडिट किया है बारह सौ से, तो हो गया डेबिट क्रेडिट बराबर, ठीक है। और जर्नल का फॉर्मेट तो आपको पता होना चाहिए, डेट, पर्टिकुलर्स, एल एफ और फिर डेबिट रुपीस और क्रेडिट रुपीस। तो इस तरीके से हम ये वाली एंट्री, अ, की रेक्टिफिकेशन एंट्री बना लेंगे। और इससे पिछले वाले लेक्चर में हमने ऐसी ही एक एंट्री की थी, बट वो एकदम इसका उल्टा था। यहाँ पे क्या है, आपने सेल्स को परचेज मान लिया है और वो जो एंट्री थी लास्ट लेक्चर में उसमें हमने परचेज को सेल्स मान लिया था, ठीक है। तो इस तरीके से ये रेक्टिफिकेशन एंट्री होगी। And that is it for this lecture. Thank you.